Hello students, welcome to LearninCommerce once again. National income के चैप्टर में पिछले कुछ क्लासेस के अंदर हमने सर्कुलर फ्लो और साथ ही साथ उससे जुड़े हुए जो कंसेप्ट थे हमारे, पिछली बार फाइनल गुड्स, इंटरमीडिएट गुड्स, जितने भी थ्योरी के शुरुआत के चैप्टर टॉपिक्स थे हमने वो कवर किए। आज इस क्लास में हम न्यूमेरिकल से जुड़े हुए जो कुछ कंसेप्ट्स हैं वो साथ शुरू करेंगे, पर वो थियोरेटिकली भी उतने इंपॉर्टेंट जितने कि न्यूमेरिकली इंपॉर्टेंट। आज हमारा जो पहला टॉपिक है वो है Depreciation का। Depreciation के बारे में वैसे आप सब जानते हैं Depreciation होता क्या है। Economics में हम इसको एक दूसरे नाम से भी कंसिडर करेंगे, कंजम्पशन ऑफ फिक्स्ड कैपिटल, मतलब अपने फिक्स्ड कैपिटल का कंज्यूम कर रहे हैं। तो Depreciation या consumption of fixed capital meaning क्या होता है? It refers to fall in the value of fixed assets due to normal wear and tear. ये तो बात पता है सबको कि फिक्स्ड एसेट्स की वैल्यू में गिरावट आती है तो उसको Depreciation बोलते हैं, पर किस वजह से? पहला कारण है नॉर्मल वेयर एंड टीयर। जब भी हम कोई चीज यूज करते हैं तो यूज करते करते उसकी वैल्यू कम होती चली जाती है, वो घिसती चली जाती है, और नॉर्मल वेयर एंड टीयर की वजह से जब वैल्यू गिरेगी तो उसको बोलते हैं Depreciation. साथ ही साथ पैसेज ऑफ टाइम, कई बार क्या होता है हम चीज यूज नहीं कर रहे, बिना यूज किए भी कई बार चीज पड़ी रहती है। फॉर एग्जाम्पल कार है, कार हमने खरीदी, दो साल तीन साल तक ज्यादा यूज नहीं की, टाइम बीत गया पर वैल्यू तो गिरावट आ गई। तो ये वैल्यू में गिरावट आ रही है टाइम बीतने की वजह से, चाहे उसका इतना यूज ना हुआ हो तब भी वो Depreciation की कैटेगरी में आएगा। Then there is expected obsolescence. पहले देखो ऑब्सोलेसेंस क्या होता है, ऑब्सोलीट, आउटडेट होना, पुराना हो जाना। पुराना का मतलब वैसे ओल्ड नहीं, मतलब अभी टेक्नोलॉजी जिंदा है, सब कुछ है, उस पर काम भी चल सकता है, लेकिन अब वो उससे बनने वाली चीज़ अब मार्केट में ऑब्सोलीट हो गई है, आउटडेट हो गया, वो वाली चीज़ अब मार्केट में बिकने को तैयार नहीं है, मीन्स टेक्नोलॉजी चेंज हो गई है। और आपको एक्सपेक्टेड है, आप जब आज कोई मशीन खरीदते हो तो पता है कि चार साल पाँच साल बाद ऐसी टेक्नोलॉजी चेंज हो जाएगी, मीन्स, मीन्स कि अब इसकी वैल्यू में चाहे उसकी लाइफ दस साल की ही क्यों ना हो, लेकिन चार साल बाद उसकी वैल्यू में खत्म हो जाएगी, उसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी। तो वो एक्सपेक्टेड ऑब्सोलेसेंस की वैल्यू भी Depreciation ही कहलाएगी। तो अगर फिक्स्ड एसेट्स की वैल्यू में गिरावट आ रही है, फॉल आ रहा है due to normal wear and tear, घिसने की वजह से, टाइम बीतने की वजह से, या अगर वो ऑब्सोलीट हो गया है, उसकी लाइफ पड़ी है पर वो टेक्नोलॉजी अब आगे काम नहीं आएगी, तो ये तीनों ही की वजह से जब फिक्स्ड एसेट्स की वैल्यू में गिरावट आती है तो उसको बोलते हैं Depreciation. पर कई बार क्या होता है कि अनएक्सपेक्टेड भी होता है। ये जो अनएक्सपेक्टेड चीज होती है, जैसे for example natural calamities, earthquake आए, फायर हुई, थेफ्ट हुआ, इनकी वजह से अगर फिक्स्ड एसेट्स खत्म हो जाते हैं, उनकी वैल्यू जीरो हो जाती है, तो उसकी वजह से अनएक्सपेक्टेड, अ, कंटिजेंसीज की वजह से अगर ये वैल्यू खत्म होती है तो वो हम Depreciation की कैटेगरी में डालकर इसको हम बोलते हैं कैपिटल लॉस।
तो ये Depreciation में नहीं आता। ठीक है, समझ आ गया ना। तो तीन कारण है, normal wear and tear, passage of time और एक्सपेक्टेड ऑब्सोलेसेंस, जिसकी वजह से वैल्यू में गिरावट आएगी तो वो कहलाएगी Depreciation. हम Depreciation को यूज करेंगे ग्रॉस और नेट में डिफरेंस निकालने के लिए। ग्रॉस और नेट हमेशा ध्यान रखना, ग्रॉस टोटल होता है, नेट उसमें से माइनस करके एक वैल्यू आती है। हमेशा ग्रॉस देखना, ग्रॉस की वैल्यू हमेशा बड़ी होती है। तो अगर आपके पास न्यूमेरिकल्स के अंदर नेट वर्ड दिया हो और ग्रॉस निकालना हो तो नेट में Depreciation प्लस कर दो, आपका ग्रॉस आ जाएगा, और ग्रॉस में अगर Depreciation माइनस कर दो नेट आ जाएगा। मतलब ग्रॉस में से अगर हम Depreciation माइनस करेंगे तब जाके वो नेट की वैल्यू आती है। तो Depreciation को यूज करेंगे हम न्यूमेरिकल्स के अंदर to differentiate between gross value and net value. ठीक है ना, ग्रॉस और नेट में डिफरेंस निकालने के लिए Depreciation का यूज करेंगे। जब भी आपके पास नेट दे रखा हो तो Depreciation प्लस करके ग्रॉस बना सकते हो, और ग्रॉस दे रखा हो तो Depreciation माइनस करके नेट निकाल सकते हो। तो ये ग्रॉस और नेट में डिफरेंस निकालने के लिए यूज करेंगे Depreciation का। अब एक और कंसेप्ट है हमारे पास, Net Indirect Taxes. आपको पता है इनडायरेक्ट टैक्सेस क्या होते हैं? डायरेक्ट टैक्सेस और इनडायरेक्ट टैक्सेस में डिफरेंस है कि डायरेक्ट टैक्सेस वो है जो जिस पर लगाया जाता है वही पे करता है, ठीक है ना। लेकिन इनडायरेक्ट टैक्सेस जो होता है वो लगता किसी पर है, पे कोई और कर रहा है। फॉर एग्जाम्पल, कुछ टाइम पहले तक सेल टैक्स, सर्विस टैक्स होते थे। सेल टैक्स लग रहा है दुकानदारों के ऊपर, लेकिन वो दुकानदार कस्टमर से अपनी चीज़ की वैल्यू के अंदर टैक्स ऐड करके चीज़ अपना टैक्स कवर कर लेता है, वो सरकार को पे करता है। तो अल्टीमेटली कस्टमर पे कर रहा है tax through the shopkeepers to the government. तो इनडायरेक्ट टैक्स इनडायरेक्टली कंपनीज पे करें, कम गवर्नमेंट को, या हम लोग पे करें। तो इनडायरेक्ट टैक्स वो होता है जो हम लोग पे करते हैं गवर्नमेंट को थ्रू द इंटरमीडिएरीज या शॉपकीपर्स। आज के टाइम पे जीएसटी है। जीएसटी आज लगता किसके ऊपर? जो सेल कर रहा है, जो सर्विस दे रहा है, उन दुकानदार के ऊपर सर्विस टैक्स की तरह जीएसटी लगाया जाता है। वो जीएसटी वो हमसे ले लेते हैं। इसका मतलब चीज की वैल्यू के अंदर वो जीएसटी ऐड करके हमसे ले लिया तो वो दे दिया गवर्नमेंट को। इसमें साफ साफ मतलब है कि वो इनडायरेक्ट टैक्स पे तो हमने किया, पर लगा किसके ऊपर? दुकानदारों के ऊपर। तो it is a indirect tax tax which is paid by the, uh, customers and but is levied on the shopkeepers और सर्विस प्रोवाइडर्स और सेलर्स। और लेकिन हम पढ़ने जा रहे हैं Net Indirect Taxes. जो Net Indirect Taxes है यह इस इनडायरेक्ट टैक्सेस और सब्सिडीज का डिफरेंस है। तो net indirect taxes means indirect taxes minus subsidies. मैंने इनडायरेक्ट टैक्स के बारे में तो आपको बताया, लेकिन सब्सिडीज क्या होती हैं? सब्सिडीज क्या होता है, जब वो चीज मार्केट में कोई महँगी पड़ रही है तो गवर्नमेंट कंज्यूमर्स का बेनिफिट देखती है और वहां पर वो चीज को कम करने का बेच, कम, कम करने के लिए कहती है और मार्केट में बेचती है। तो सब्सिडीज एक तरीके से गवर्नमेंट पे कर रही है कंपनीज को to sell the product at lower than the market price. तो जब इनडायरेक्ट टैक्स गवर्नमेंट लगा रही है कंपनीज के ऊपर और उससे बढ़ जाता है चीज का प्राइस, सब्सिडीज जो है गवर्नमेंट दे रही है कंपनीज को ताकि वो कम प्राइस से बेच सके। तो इनडायरेक्ट टैक्सेस जो होती है इनडायरेक्ट टैक्सेस से प्राइस बढ़ जाता है और जो सब्सिडी है, सब्सिडी से प्राइस कम हो जाता है। तो चीज़ का प्राइस कम हो जाता है जब गवर्नमेंट कहती है सब्सिडीज पर, सब्सिडीज पर चीज़ बेच रही है, और इनडायरेक्ट टैक्सेस से चीज़ का प्राइस बढ़ जाता है। तो ये दोनों ही चीज़ें गवर्नमेंट से रिलेटेड हैं। इनडायरेक्ट टैक्सेस गवर्नमेंट की इनकम है और सब्सिडीज गवर्नमेंट के लिए एक्सपेंडिचर है। अब इस सब्सिडीज और इनडायरेक्ट टैक्सेस का डिफरेंस निकालते हैं तो निकलता है वो Net Indirect Taxes. अब इस कंसेप्ट को यूज कहाँ करते हैं? जैसे Depreciation का यूज किया था हम ग्रॉस और नेट में डिफरेंस निकालने के लिए, इसी तरीके से इस Net Indirect Taxes को यूज करते हैं हम मार्केट प्राइस और फैक्टर कॉस्ट में डिफरेंस निकालने के लिए। मार्केट प्राइस वो चीज होती है जिस प्राइस पर मार्केट में चीज बेची जा रही है, और फैक्टर कॉस्ट जैसे बताया था लैंड लेबर कैपिटल को जो पैसे दिए जा रहे हैं रेंट वेजेस इंटरेस्ट प्रॉफिट की फॉर्म में, वो फैक्टर कॉस्ट है। इस मार्केट प्राइस और फैक्टर कॉस्ट में डिफरेंस जो आता है वो आता है Net Indirect Taxes. तो factor cost is the amount paid to factors of production and market price is the price at which product is actually sold in the market. And market price और फैक्टर कॉस्ट का डिफरेंस होता है Net Indirect Taxes. अब इसके अंदर जो मार्केट प्राइस है ना, ये हमेशा बड़ा होगा। मार्केट प्राइस बड़ा होगा, इसका मतलब अगर फैक्टर कॉस्ट निकालनी है तो एनआईटी प्लस कर दो Net Indirect Taxes, और अगर मार्केट प्राइस दे रखा है और फैक्टर कॉस्ट निकालनी है तो एनआईटी माइनस कर दो। तो सिंपल चीज, क्योंकि मार्केट प्राइस बड़ा है तो उसमें से कुछ माइनस करेंगे छोटी चीज आएगी फैक्टर कॉस्ट, और अगर छोटी चीज गिवन है तो उसमें कुछ प्लस करेंगे तब जाके बड़ी चीज मार्केट प्राइस निकल के आएगी। तो ये हमारे पास हो गया Net Indirect Taxes का कंसेप्ट, जो मीनिंग भी हो गया और न्यूमेरिकल्स में भी इसको यूज करेंगे। तीसरा, चलो पहले एक बार चीज और देख लेते हैं। इनडायरेक्ट टैक्सेस जैसे मैंने आपको थोड़ा एक्सप्लेन किया था, वो टैक्सेस जो लगते तो, अ, दुकानदारों के ऊपर है, गवर्नमेंट लगाती है प्रोडक्शन यूनिट्स के ऊपर, चीज़ की प्रोडक्शन कर रहे हो या चीज़ की सेल कर रहे हो, जैसे कि GST, excise duty, custom duty, ये सारे टैक्सेस इनडायरेक्ट टैक्सेस हैं। ये अमाउंट ऐसा है जिसका बर्डन एक्चुअल में पड़ता है एक आदमी के ऊपर, एक ग्रुप के ऊपर, और incidence falls on other person, यानी कि लगता किसी पर है, पे किसी और को करना पड़ता है। तो इनडायरेक्ट टैक्सेस से हमेशा चीज़ का प्राइस बढ़ जाता है, जैसा मैंने पीछे बताया। सब्सिडीज वो होती हैं जो फाइनेंशियल असिस्टेंस दी जा रही है या मदद दी जा रही है गवर्नमेंट द्वारा उन कंपनीज को, ताकि वो प्रोडक्ट्स को कम पर बेच सकें, मार्केट प्राइस से कम प्राइस से बेच सकें, या फिर उनको किसी चीज़ की कमोडिटीज को प्रोड्यूस करने के लिए एंकरेज किया जाता है कि तुम ये चीज़ बनाओ, अगर कोई नुकसान भी हो रहा है तो सब्सिडीज हम भरेंगे, यानी उन सब्सिडीज देकर वो चीज़ को एंकरेज किया जाता है प्रोडक्शन करने के लिए। यहाँ तक कि एक्सपोर्ट्स को बढ़ावा देने के लिए भी गवर्नमेंट ये देती है, इंसेंटिव्स देती है। तो सब्सिडीज से हमेशा चीज़ का प्राइस नीचे आता है, ठीक है। तो ये हमारे पास हो गया इनडायरेक्ट टैक्स सब्सिडीज का मीनिंग और उसका यूज कहाँ करते हैं मैंने आपको बताया। अगले कंसेप्ट में हमारे पास net factor income from abroad यानी NFIA। Net factor income abroad, factor income क्या होती है? जो रेंट वेजेस इंटरेस्ट प्रॉफिट की फॉर्म में होती है। अगर एक होती है इनकम जो हमारे इंडियंस बाहर जाके कमा रहे हैं। अगर हमारे इंडियंस ने कोई फैक्टर इनकम, हमारे रेजिडेंट्स ने फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड कमाई है, और ऐसी इनकम जो फॉरेन रेजिडेंट्स ने हमारे देश में कमाई है, इन दोनों के डिफरेंस को बोलते हैं net factor income from abroad. तो फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड, तो मेन मकसद ये हो गया कि अगर हम net factor income from abroad निकालना चाहते हैं तो फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड यानी हमारे रेजिडेंट्स ने बाहर जाके जो फैक्टर इनकम कमाई, that is called factor income from abroad. और अगर फॉरेनर्स ने हमारे देश के अंदर कुछ कमाया तो उसको बोलते हैं फैक्टर इनकम टू अब्रॉड। तो फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड में से factor income to abroad minus कर देंगे तो हमारा निकलता है net factor income from abroad. तो इट इज द अर्निंग या it is the income earn from work, property and entrepreneurship, क्योंकि रेंट, वेजेस, इंटरेस्ट, प्रॉफिट चार टाइप की इनकम है। वर्क से वेजेस, प्रॉपर्टी से रेंट या इंटरेस्ट और एंटरप्रेन्योरशिप से प्रॉफिट। चारों टाइप की इनकम जो भी हमारे रेजिडेंट्स हाउस होल्ड्स अर्न करते हैं हमारी कंट्री के in the rest of the world, less उसमें से माइनस करना है वही इनकम जो फॉरेन रेजिडेंट्स कमाते हैं हमारे देश के हमारे देश के अंदर। तो इन दोनों डिफरेंस को बोलते हैं factor net factor income from abroad. और इसी तरीके से जैसे हमने पहले दो कंसेप्ट पढ़े, net factor income from abroad को यूज करते हैं National Income और डोमेस्टिक इनकम में डिफरेंस निकालने के लिए, और इसमें National Income हमेशा बड़ा होता है। National Income बड़ा है मतलब अगर बड़ी चीज निकालनी है तो छोटी चीज यानी कि डोमेस्टिक इनकम में net factor income from abroad plus कर दो, और अगर National Income दे रखी है और डोमेस्टिक चाहिए तो net factor income from abroad minus कर दो। ओके, तो डोमेस्टिक में NFIA प्लस करके नेशनल निकालना है और नेशनल में NFIA माइनस करके डोमेस्टिक निकालना है। तीन कंसेप्ट मैंने आपको बता दिए। एक, एक बार रिवीजन देखो Depreciation का। Depreciation को यूज करते हैं ग्रॉस और नेट में डिफरेंस निकालने के लिए, जब भी ग्रॉस और नेट की चीज आएगी, और ग्रॉस में से Depreciation माइनस करके नेट आता है और नेट में Depreciation प्लस करके ग्रॉस आता है। दूसरा बड़ा Net Indirect Taxes, इसके अंदर मार्केट प्राइस और फैक्टर कॉस्ट का डिफरेंस देखा जाता है। फैक्टर कॉस्ट में Net Indirect Taxes प्लस करेंगे तो मार्केट प्राइस आ जाएगी, और मार्केट प्राइस में Net Indirect Taxes माइनस कर देंगे तो फैक्टर कॉस्ट आ जाएगी। ठीक है, और अगर Net Indirect Taxes निकालना हो तो इनडायरेक्ट टैक्स में सब्सिडीज माइनस करते हैं। एक एक चीज इंपॉर्टेंट है, एक एक चीज छोटी से छोटी ध्यान रखना, समझ आ रहा है ना सबको? तो जिस तरीके से मैं करा रहा हूँ उस तरीके से आप इसको यूज करते जाओ, न्यूमेरिकल्स में कोई मुश्किल नहीं होगी। फिर भी कोई डाउट है, मैं बार बार कहता हूँ, कोई भी डाउट है आप इस वीडियो के एंड में कमेंट सेक्शन में उस पर डाउट्स पूछो और मैं आपको इसमें बताऊंगा। ओके, तो बी रेडी। तीसरा कंसेप्ट मैंने बताया नेट फैक्टर इनकम अब्रॉड का, जिसको यूज करते हैं डोमेस्टिक और नेशनल में डिफरेंस निकालने के लिए। तो डोमेस्टिक में NFIA प्लस करो, नेशनल निकाल लो, और नेशनल में NFIA माइनस कर दो तो डोमेस्टिक निकाल लो। अब इसी नेट फैक्टर इनकम अब्रॉड के कुछ कंपोनेंट्स बता रहा हूँ। जैसे बताया था कि चार टाइप की इनकम होती है, rent, wages, interest and profit. तो एक हमारा कंपोनेंट है नेट कंपेंसेशन ऑफ एम्प्लॉइज, यानी कि काम के बदले में जो वर्कर्स को पैसा मिल रहा है। This refers to the income from work earned by residents, जो हमारे रेजिडेंट वर्कर्स ने रेस्ट ऑफ वर्ल्ड में विदेशों में जाकर जो भी काम करके पैसा कमाया वो माइनस वही रेजिडेंट वर्कर्स जो फॉरेन कंट्री के हैं उन लोगों ने हमारे देश के अंदर जो कमाया, उन दोनों की वेजेस को माइनस कर दो तो बनेगा नेट कंपेंसेशन ऑफ एम्प्लॉइज।
ऐसी नेट ऑपरेटिंग सरप्लस ये भी वैसे ही है, यह है income from property and entrepreneurship, यानी कि रेंट के अलावा, अम, वेजेस के अलावा रेंट, इंटरेस्ट एंड प्रॉफिट, तीनों चीजें इसमें आ सकती हैं। तो जो भी हमारे रेजिडेंट्स ने इस एंटरप्रेन्योरशिप से या प्रॉपर्टी से income foreign, uh, in foreign countries कमाई और जो फॉरेन रेजिडेंट्स ने हमारे देश में कमाई, इन दोनों के डिफरेंस को बोलेंगे net operating surplus. Similarly net retain earnings, retain earnings वो होती हैं जो कंपनीज अपने प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट करने के बाद, टैक्स देने के बाद अपने पास रख लेती हैं। तो अगर कोई हमारी रेजिडेंट्स कंपनीज ने फॉरेन में जो काम कर रही हैं वहां की रिटेन अर्निंग्स और जो फॉरेन कंपनीज हमारे देश के अंदर काम कर रही हैं उनकी रिटेन अर्निंग्स, दोनों के डिफरेंस को माइनस कर, दोनों की चीजों को माइनस कर लो, डिफरेंस जो निकलेगा वो निकलेगा net retain earnings of residents companies abroad. तो तीन कंपोनेंट्स हो गए net factor income from abroad के। तो तीन कंसेप्ट्स हुए हमारे पास ये, एक Depreciation का, एक Net Indirect Taxes का और एक net factor income from abroad का। अब ये तीनों कंसेप्ट्स काम आएंगे हमारे आगे आने वाले टॉपिक्स के अंदर, जहां पे हम मेथड्स पढ़ेंगे National Income को कैलकुलेट करने के। तो हमारे पास वो मेथड्स पढ़ेंगे, पर अभी मैं आपको एक छोटा सा न्यूमेरिकल करा रहा हूं इसी को यूज करते हुए। जैसे कि आपको पता है कि हम जब यूज करते हैं ना, अ, इन टॉपिक्स को, तो क्या-क्या आता है। देखो हमारे पास कुछ कंसेप्ट्स हैं, जैसे हम यूज करते हैं जीडीपी, फिर यूज करते हैं एनडीपी, ये क्या होता है जीएनपी और ये एनएनपी। चार कंसेप्ट्स हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने एक और कंसेप्ट लगा दिया, मार्केट प्राइस और फैक्टर कॉस्ट। ठीक है, इस चीज को ध्यान से देखना, भी न्यूमेरिकल में काम आएगा। ये जो हमारे पास वर्ड है बोलेंगे gross domestic product at market price. GDP at MP मतलब gross domestic product at market price. इसको पढ़ेंगे net domestic product at market price, NDP at MP. इसको पढ़ेंगे gross national product at factor cost, मतलब जीएनपी एट एफसी। और ये एनएनपी एट एफसी जो है ये बोलेगा net national product at factor cost. ठीक है ना, ये हमारे कुछ कंसेप्ट्स हैं जो हम यूज करेंगे न्यूमेरिकल्स के अंदर। हमेशा ध्यान रखना इसमें जो सिंबल्स हैं, पहला जो सिंबल है वो ग्रॉस और नेट का है, जी और एन। हमेशा ध्यान रखना पहला जो वर्ड बोलेंगे ग्रॉस और नेट बोलेंगे। दूसरा जो वर्ड है वो डोमेस्टिक और नेशनल का है, या डोमेस्टिक हो या नेशनल होगा। देखो एन दो जगह है, तो पहला वाला एन नेट के लिए, दूसरा वाला एन नेशनल के लिए। तो जो पहला वर्ड पढ़ेंगे वो ग्रॉस और नेट के लिए है और दूसरा जो पढ़ेंगे डोमेस्टिक और नेशनल के लिए। और ये एमपी मार्केट प्राइस और एफसी फैक्टर कॉस्ट, ये किसी की भी लैंग्वेज में किसी के साथ भी आ सकता है, यानी कि एनडीपी एट एफसी भी हो सकता है, जीडीपी एट एफसी भी हो सकता है, जीएनपी एट एमपी भी हो सकता है, ये सब कुछ कोई भी लैंग्वेज में आ सकता है। अब देखो इससे जुड़ा हुआ है न्यूमेरिकल। फॉर एग्जांपल आपको कहा जाता है कि जीएनपी एट एमपी और एनडीपी एट एफसी निकालना है। एक छोटा सा न्यूमेरिकल है जिसमें National Income गिवन है, net factor income abroad given है, इनडायरेक्ट टैक्सेस गिवन है, सब्सिडीज गिवन है, consumption of fixed capital given है। और आपको ध्यान एक और चीज रखनी है, मैं आपको एक चीज और बता देता हूं कि जो एनडीपी एट एफसी है यहाँ लिख लेता हूँ, N D P at F C को बोलेंगे हम डोमेस्टिक इनकम, ये हमारा सिंबल है डोमेस्टिक इनकम का। और जो N N P at F C है that is the symbol of national income. Okay, तो ये डोमेस्टिक इनकम national income के सिंबल है। और यहाँ पे national income गिवन है, national income का मतलब होता है कि ये N N P at F C, यहाँ लिखा है मैंने डोमेस्टिक इनकम का सिंबल है N D P at F C और National Income का सिंबल है N N P at F C. अब ये देखो, अगर आपको National Income गिवन है और आपको चाहिए G N P at M P, तो हम क्या करेंगे, देखो मैं यहाँ पे बता रहा हूँ देख के, G N P at M P given है और आपके पास अ, निकालना है, और एन एन पी यानी National Income गिवन है, N N P at F C convert करेंगे। देखो पहला सिंबल क्या है, एन और जी। एन से यानी कि पहला वर्ड होता है नेट और ग्रॉस का, नेट में क्या करेंगे ग्रॉस आ जाए। हमने कहा था नेट और ग्रॉस का डिफरेंस Depreciation होता है, और क्योंकि नेट छोटा होता है ग्रॉस बड़ा होता है, नेट में हम कुछ प्लस करेंगे जो कि Depreciation है, तो ये ग्रॉस बन जाएगा। नेट में Depreciation प्लस किया, ग्रॉस बन गया। फिर सेकंड वर्ड एन और एन सेम है, आपको कुछ भी कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है। और तीसरी चीज है एफ सी और एमपी। फैक्टर कॉस्ट भी छोटा होता है एमपी मार्केट प्राइस के मुकाबले में, तो फैक्टर कॉस्ट में हम N I T net and taxes plus करेंगे तो हमारे पास मार्केट प्राइस बन जाएगी। तो ये फॉर्मूला कन्वर्ट करना सीखा अपने आप, सिर्फ Depreciation का, एन आई टी का और नेट फैक्टर इनकम अब्रॉड का कंसेप्ट पता होना चाहिए। तो N I P F C तो आपको गिवन है क्वेश्चन में 520, ठीक है ना। Depreciation आपका गिवन है, ये कंजम्पशन ऑफ फिक्स्ड कैपिटल जो कि 50 है, और साथ ही साथ जो Net Indirect Taxes है उसको बोलते हैं इनडायरेक्ट टैक्सेस माइनस सब्सिडीज जो कि 40 और 10 है। मैंने यहाँ पे करके दिखाया, N N P F C में Depreciation प्लस किया और एन आई टी प्लस किया, ये 520 गिवन है, depreciation consumption of fixed capital given, और एन आई टी अगर गिवन ना हो तो इनडायरेक्ट टैक्सेस में सब्सिडीज माइनस करके दिखाओ, इनडायरेक्ट टैक्सेस 40 और सब्सिडीज 10, टोटल प्लस किया तो ये आपका 600 आंसर आ गया G N P at M P का। सिमिलरली आपसे पूछा जाता है N D P at F C निकालो, तो N D P at F C निकालना है तो आप फिर इसको यूज कर सकते हो N N P at F C को, National Income हमारा दे रखा है, तो N N P at F C को यूज किया। अब देखो कन्वर्ट क्या करना है, पहला वर्ड नेन और एन, नेट और नेट सेम है, दूसरा वर्ड नेशनल है और ये डोमेस्टिक है, और बाकी एफ सी एफ सी दोनों में सेम है, सिर्फ एक ही चीज चेंज करनी है, नेशनल से डोमेस्टिक पे आना है। और नेशनल और डोमेस्टिक का डिफरेंस जो होता है वो होता है हमारा NFIA. अब क्योंकि नेशनल बड़ा होता है और डोमेस्टिक छोटा, तो NFIA माइनस करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। तो N N P F C में से NFIA माइनस करेंगे, 520 में से 10 जो कि आपको गिवन है, NFIA 10 माइनस किया तो 510 आपका आ गया N D P F C. अब ये जरूरी नहीं कि आपको सिर्फ National Income से ही निकालना है, आप किसी भी तरीके से निकाल सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आपके पास जीन एट एमपी को यूज कर सकते हो। N D P F C निकालने के लिए आप जीन एट एमपी को यूज कर लो। कैसे, पहला वर्ड है ग्रॉस और फिर नेट, तो ग्रॉस में Depreciation माइनस करेंगे नेट आ जाएगा।
एन नेशनल है, डी डोमेस्टिक है, तो नेशनल में NFIA माइनस करेंगे, नेट फैक्टर इनकम अब्रॉड, तो डोमेस्टिक आ जाएगा, और ये एमपी है और ये एफसी है, तो मार्केट प्राइस में नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस माइनस करेंगे तो फैक्टर कॉस्ट भी आ जाएगी। तो बस सिंपल, आप 600 आपको जी एन यहाँ पे निकाला था उसको यूज कर सकते हो, 50 रुपये Depreciation है, 10 रुपये आपका NFIA है और एनआईटी आपका ये 30 था, सबको माइनस करके तब भी 510, यानी दोनों तरीकों से आपका 510 किसी भी तरीके से कन्वर्ट कर लो। आपको तीन कंसेप्ट पता होना चाहिए, Depreciation का, NFIA का और नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस का, तो आप कोई भी न्यूमेरिकल इसके अंदर छोटे न्यूमेरिकल सॉल्व कर सकते हो। अब इसके बाद हमारे पास जो तीन मेथड्स है करने के लिए, वो तीन मेथड्स हैं National Income को कैलकुलेट करने के। एक वैल्यू एडेड मेथड जो हम प्रोडक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे, एक income method income point of view से, और expenditure method expenditure point of view से। ये तीनों न्यूमेरिकल, तीनों टाइप के न्यूमेरिकल हम पढ़ेंगे, लेकिन आज फॉर टुडेज क्लास आज के लिए इतना ही, और अगली क्लास में मैं आपको तीनों मेथड्स में से एक एक करके आपके करता चला जाऊंगा। अगर आपको आज की क्लास में जो भी हमने चीज़ें पढ़ी हैं, Depreciation का कंसेप्ट, एनआईटी का कंसेप्ट और NFIA का कंसेप्ट, तीनों में से कोई भी डाउट्स हो वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के भेजो, I will try to solve it. और साथ साथ न्यूमेरिकल में कोई प्रॉब्लम हो या कोई और न्यूमेरिकल आपके दिमाग में आ रहा हो तो आप जरूर पूछो, लेकिन जो इससे रिलेटेड हो अभी, क्योंकि आगे आने वाले न्यूमेरिकल्स में मैं आपको तीनों मेथड्स के न्यूमेरिकल्स सॉल्व करना सिखाऊंगा। Okay, so stay connected with LearninCommerce. Thank you once again, bye bye.